चलो, कैसे मैं लाड लो, बिल्कुल क्लास स्टार्ट हो चुकी है और यहाँ पर जितने ही बच्चे लाइव देख रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर सेशन को शेयर कर दीजिएगा। आज आपका जो टॉपिक है, आपको पता होगा यहाँ पर शब्द शक्ति। तो शब्द शक्ति की यदि हम बात करें तो यहाँ पर शब्द शक्ति हमको पढ़ना है। शब्द शक्ति होती क्या है, किस तरीके से हमको पढ़ना है। जैसे यहाँ पर याद रखना, जो शब्द शक्ति होती है, सीधी भाषा में बात करना, मुहावरेदार भाषा में बात करना, अनेकार्थी भाषा में बात करना, तो शब्द शक्ति को यहाँ पर तीन भागों में बांटा जाता है, अमिदा, लक्षणा और व्यंजना। जैसा कि यहाँ पर हम पढ़ चुके हैं सारी चीजों को, आज हम यहाँ पर इसके एमसीक्यू लगाने वाले हैं। तो यहाँ पर याद रखना, बहुत सारी चीजों को हमको जानना है। सबसे पहले जितने बच्चे यहाँ पर देख रहे हैं, एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। जैसे यहाँ पर पहला प्रश्न आपके समकक्ष दिया हुआ है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है बेटा, कि यहाँ पर मैं सुकुमार नाथ बन जोगु तो वही उचितता है मोको भोगु। तो याद रखना, आपको दिया हुआ मैं सुकुमार नाथ मन जोगु, मतलब सुकुमारी, सुकुमारी मतलब सीता जी। तो सीता जी यहाँ पर राम जी से कुछ कह रही हैं, तो यहाँ पर नाथ बन जोगु तुम ही उचित तप मो कहाँ भोगु। तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि इसमें कौन सी शब्द शक्ति है, अमिदा, लक्षणा, व्यंजना, शब्दी, अर्थी। तो यहाँ पर आपको बताना है कि यहाँ पे अमिदा है या आर्थी व्यंजना है या शाब्दी व्यंजना है या प्रयोजनवादी लक्षणा है। तो जल्दी से जल्दी आंसर बताइएगा क्या होगा। बहुत बढ़िया, हाँ जी, उत्तर सबका सटीक आना चाहिए बेटा, याद रखना उत्तर सबका सटीक आना चाहिए। चलो, तो यहाँ पर याद रखना, जो सीता जी है वो यहाँ पर कह रही हैं राम जी से कि भैया मैं तो यहाँ पे सुकुमारी हूँ, तो यहाँ पे सुकुमारी हूँ और आप वन में रह रहे हो या आप वन में वन में जा रहे हो। तो यहाँ पर वो कह रही है कि अनाथ वन जोग, मतलब तुम यहाँ पे वन में जा रहे हो और मैं यहाँ पे सुकुमारी हूँ, आपके लिए तप का रास्ता उचित है और मुझे भोग के रास्ते में छोड़ देगो। तो भैया यहाँ पर किसकी बात हो रही है, यहाँ पर एक शब्द से बहुत सारी चीजें, मतलब एक बात से बहुत सारी चीजें यहाँ पर व्यंजित हो रही हैं। तो जब यहाँ पे बहुत सारी चीजें व्यंजित होंगी तो यहाँ पर याद रखना उसे क्या कहा जाएगा, तो सीधा सीधा याद रखना उसे क्या कहा जाएगा, अर्थी व्यंजना कहा जाएगा या आर्थी व्यंजना। अब आप लोग बोलोगे सर यहाँ पे आर्थी व्यंजना का मतलब क्या होता है, तो जहां पर एकार्थक शब्दों का प्रयोग होता है या यहाँ पर जहां एकार्थक शब्दों का प्रयोग होता है, जहां पर एकार्थक शब्दों का प्रयोग होता है, एकार्थक शब्दों का प्रयोग होता है, एकार्थक शब्दों का प्रयोग होगा, वहाँ पर क्या हो जाएगा भैया? वहाँ आर्थी व्यंजना होगा। और जहाँ अनेकार्थक शब्दों का प्रयोग होगा, अनेकार्थक शब्दों का प्रयोग होगा, वहाँ पर क्या हो जाता है बेटा? तो अनेकार्थक शब्दों का जहाँ मतलब जहाँ पर किसी शब्द के स्थान पर पर्यायवाची समानार्थी शब्द का जब प्रयोग हो जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे यहाँ पर शाब्दी व्यंजना कहा जाता है। क्या कहा जाता है बेटा? शाब्दी व्यंजना कहा जाता है। क्लियर है बात यहाँ पर? जी, बहुत बढ़िया। हाँ SAMVIDA VARG दो होने वाले किस एग्ज़ाम का एनालिसिस बिल्कुल सबका करवा देंगे बेटा। अगला दिया है कि यहाँ पर मुख्य अर्थ में भिन्न होते हुए भी उससे यहाँ पर कुछ संबंध अर्थ प्रकट करने वाली शब्द शक्ति को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर आपको बताना है कि मुख्य अर्थ से भिन्न होते हुए भी उसमें कुछ संबंध अर्थ प्रकट करने वाली शक्ति को क्या कहा जाता है? तो जल्दी से जल्दी बताइए। देखो, यहाँ पर क्या है, मुख्य अर्थ से जो भिन्न है तो मैंने आपको बताया था जो आपकी यहाँ पर शब्द शक्ति होती है, शब्द शक्ति के यहाँ पर बेटा कितने भेद होते हैं? तो यहाँ पर याद रखना इसके तीन भेद होते हैं। कितने होते हैं? तीन। एक आपने यहाँ पर सुना होगा अमिधा शब्द शक्ति, एक यहाँ पर सुना होगा आपने लक्षणा शब्द शक्ति, और एक आपने सुना होगा व्यंजना शब्द शक्ति। यहाँ पर क्या होता है, जो अमिधा शब्द शक्ति होती है, इसे में मुख्य अर्थ की बात होती है, जो यहाँ पर मुख्यार्थ भी कहा जाता है, इसे सरलार्थ भी कहा जाता है, इसे अमिधार्थ भी कहा जाता है। जब यहाँ पे मुख्य अर्थ से भिन्न की बात होती है तो मुख्य से यहाँ पर भिन्न अर्थ की बात होती है तो उसे क्या कहा जाता है, लक्षणा कहा जाता है। या जब यहाँ पे लोकोक्ति मुहावरों की बात होती है, जब यहाँ पे लोकोक्ति मुहावरों की बात होती है तो उसे क्या कहा जाता है, लक्षणा कहा जाता है। जब यहाँ पे उपमा अलंकार की बात होती है तो यहाँ पर उपमा अलंकार की बात होती है तो उसे लक्षणा कहा जाता है। और जब यहाँ पर यमक अलंकार की बात होती है, यमक अलंकार की बात होती है तो उसे क्या कहा जाता है, अमिधा कहा जाता है। और जब यहाँ पर एक ही पंक्ति के या यहाँ पर एक से अनेक अर्थ व्यंजन होते हैं, एक से अनेक अर्थ जब यहाँ पर व्यंजित होते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, तो उसे क्या कहा जाता है, तो सीधा सीधा याद रखना उसे यहाँ पर व्यंजना शब्द शक्ति कहा जाता है। आप लोग यहाँ पर बात करोगे सर व्यंजना शब्द शक्ति में क्या होता है कि जब यहाँ पर आपने कोई बात कह दी तो यहाँ पर याद रखना वो यहाँ पे श्लेष का बोध कराए। श्लेष का मतलब क्या होता है, एक शब्द के बहुत सारे अर्थ होते हैं, तो जब यहाँ पर कोई एक बात कहो उसके बहुत सारे जब अर्थ निकल के आते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, उसे यहाँ पर व्यंजना शब्द शक्ति कहा जाता है। लक्षणा की बात करें तो यहाँ पर लक्षणा की बात करें तो यहाँ पर क्या होता है, मुहावरेदार भाषा। जैसे आपने बोला कि यहाँ पर मन चंगा तो कटौती में गंगा, लोकोक्ति वाली भाषा हो गई, ठीक है। वह है तो यहाँ पे आपने बोला वह तो आँख का तारा, ये क्या है, तो ये यहाँ पर किसकी बात हो रही है, लक्षणा की बात हो रही है। लेकिन अमिधा में यहाँ पर सीधी सीधी विषय वस्तु की बात होती है। जैसे क्वेश्चन आ चुका है वो है तोड़ती पत्थर, देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला यहाँ पर यह कहना चाहते हैं कि किसी व्यक्ति को या किसी महिला को यहाँ पर पत्थर तोड़ते हुए इलाहाबाद के रास्ते पर देखा, मतलब मुख्य अर्थ की यहाँ पर सीधी सीधी बात होती है, तो उसे क्या कहा जाएगा, अमिधा कहा जाएगा। लक्षणा की बात करें तो लक्षणा का मतलब तुलना कर दो भैया, इंदौर को मिनी मुंबई कहते हैं, मोहन तो सचिन की तरह खेलता है। तो ये यहाँ पर क्या है? ये यहाँ पर लक्षणा है। व्यंजना का मतलब एक से अधिक जब यहाँ पे अर्थ निकले, जैसे रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सुनिए, क्या है? चिरंजीवो जोरी जुरे क्यों ना सने गंभीर, को घटे ब्रस भानुजा हे हलधर के वीर। तो यहाँ पर इसे क्या कहा जाता है? इसे व्यंजना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? व्यंजना। तो यहाँ पर जो आपका मुख्य अर्थ से भिन्न होता है उसे क्या कहा जाएगा? लक्षणा शब्द शक्ति कहा जाएगा। बात समझ में आ रही है सभी को? हाँ, चलो एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अगला दिया हुआ है, चलती चाकी देख कर दिया कबीरा रोए, दो ही पार्टनर के बीच में साबुत बचाना कोई शांत रस का यहाँ पर उदाहरण है, लेकिन हमको यहाँ पर ये बताना है कि इसमें कौन सी शब्द शक्ति होगी। हाँ, उज्जैन आया है सात को, कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल, जिसका जहां भी सेंटर है तनाव ना ले बेटा। वीडियो को लाइक और शेयर करते जाएं आप लोग जी। हाँ, वीडियो को लाइक और शेयर करते जाइएगा। कबीरदास का दोहा है बेटा, लिख लेना कहीं पर। चलो बहुत बढ़िया। हाँ देखना, यहां पर आपको ये दिया हुआ है, तो चलती चाकी देख कर दिया कबीरा रोए और दो ही पार्ट। ये बेटा क्वेश्चन आपका आ चुका है, मैं आपको बता देता हूं, ये यहाँ पर पीजीटी का क्वेश्चन है, कई बार पूछा भी गया है। तो यहाँ पे चलती चाकी देख कर दिया कबीरा रोए, तो कबीरदास जी कह रहे हैं कि यहाँ पर जो व्यक्ति होता है वो सामाजिक या कह सकते हैं सांसारिक मोह माया के बीच में फंसकर रह जाता है। तो चलती चाकी देख कर दिया कबीरा रोए, दो ही पार्टनर के मतलब यहाँ पर समाज और परिवार के बीच में यहाँ पर वो पिसता रहता है। तो यहाँ पर चीजें अलग हो रही हैं। जब यहाँ पर किसी अन्य अर्थ की बात होती है जो आपको लिखा हुआ है उसकी बात ना होकर इस पंक्ति को छोड़कर या मूल बिंदु को छोड़कर जब अन्य चीज की बात होती है तो उसे क्या कहा जाता है बेटा? उसे व्यंजना कहा जाता है। क्या कहा जाता है? व्यंजना कहा जाता है। बहुत बढ़िया, हाँ कोई दिक्कत नहीं है। हाँ अगला यहां पर देखना, किस शब्द शक्ति की प्रतीति सबसे पहले हुआ करती है। सबसे पहले प्रतीति मतलब सबसे पहले किसकी प्रतीति होती है? तो इस क्वेश्चन में बेटा तनाव नहीं लेना है, यहां पर सीधा सीधा याद रखना, सबसे पहले हमको क्या मिलता है? मुख्य अर्थ मिलता है। उसके बाद यहां पर क्या मिलता है भैया? लक्षणार्थ मिलता है। उसके बाद यहां पर क्या मिलता है? व्यंग्यार्थ मिलता है या अन्यार्थ मिलता है। तो सबसे पहले यहां पर क्या होता है भैया? अमिधा शब्द शक्ति आती है। तो यहां पर याद रखना, अमिधा शब्द शक्ति यहां पर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा, जब यहाँ पे सबसे पहले जिस चीज की प्रतीति होती है या जिस चीज के बारे में सबसे पहले पता चलता है या जिसके शब्द की शब्द की सबसे पहले अर्थ का बोध होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे यहाँ पर अमिधा शब्द शक्ति कहा जाता है। बिल्कुल यहाँ पर सीधा सीधा आपको बिंदु याद रखना है। अमिधा उत्तम काव्य है, मध्य लक्षणालीन। देव जी लिखते हैं अधम व्यंजना रस विरस उल्टी कहत नवीन। तो यहाँ पर ये देव जी कहते हैं, आचार्य देव ने कहते हैं अमिधा उत्तम काव्य है मध्य लक्षणालीन। देखना आप, नीचे दिए गए वाक्य में कौन सी शब्द शक्ति है? सूर्य अस्त हो गया है। लो भैया, ये क्वेश्चन मैंने लिखवाया था, पेड बैच वाले बच्चे जो भी हैं तो भैया इसमें आपको तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है जी। चलो, हाँ सर, परीक्षा ऋणात्मक होगी या नहीं, कोई आपका यहाँ पर माइनस मार्किंग नहीं है। वर्ग एक की क्लास बेटा, वर्ग एक की क्लास स्टार्ट हो चुकी है। कल वर्ग एक में पेड बैच में बेटा चंद्र शर्मा गुलेरी की रचना चलेगी। मैं आपको बता दूं, जितने बच्चे यहाँ पर पेड वाले हैं, चंद्र शर्मा गुलेरी की कल उसने कहा था पूरी रचना को, यहाँ पर पूरी कहानी को हम समझेंगे, एक व्यवस्थित क्रम में पूरी कहानी सुनेंगे, उसके पात्र जो भी हैं उसके क्वेश्चन भी लगाएंगे, सत्ताईस अट्ठाईस क्वेश्चन उसमें निकलते हैं जो बेस्ट हैं आपके। देखना, आपको दिया हुआ सूर्य अस्त हो गया। अब देखो यहाँ पर आपसे किसी ने आके बोल दिया भैया पता है सूर्य अस्त हो गया, तो हम तो देखो सोच है भैया, मनोवृत्ति है, मनोवृत्ति के आधार पर जो यहाँ पर व्यक्ति क्या होता है, अलग अलग यहाँ पे क्षेत्रों में जो सोचता है, भिन्न भिन्न क्षेत्रों में जो यहाँ पर बात होती है। जैसे आपने बोला कि सर सूर्य अस्त हो चुका है, सूर्य अस्त हो चुका है का मतलब सीधा सीधा है। कोई बोलेगा कि सूर्य मतलब वो सूरज वाला, कोई बोलता है सर किसी के घर का दिया बुझ चुका है, किसी के यहाँ कोई कुछ घटना हो चुकी है। तो यहाँ पर अलग अलग धारणाओं से जब अलग अलग अर्थ व्यंजित होते हैं, उसे यहाँ पर सीधा सीधा लगा देना भैया व्यंजना शब्द शक्ति होती है। जब भी यहाँ पर ऐसा आएगा तो आप आंसर दे सकते हो, ठीक है। हाँ, अगला अगला दिया है वह तोड़ती पत्थर, देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर। ये सबसे पहले मैं इसी के बारे में बात कर चुका था। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की ये रचना है, वह तोड़ती पत्थर। तो निराला जी का यहाँ पे सीधा मुख्य अर्थ की बात करते हैं, वो बोलते हैं कि किसी स्त्री को इलाहाबाद के रास्ते पर उन्होंने क्या है, पत्थर तोड़ते हुए देखा। तो यहाँ पर जब उन्होंने पत्थर तोड़ते हुए देखा, मतलब सीधी सीधी यहाँ पर किसकी बात हो रही है, तो मुख्य अर्थ की बात हो रही है, सरल भाषा की बात हो रही है। तो यहाँ पर इसमें क्या हो जाएगा बेटा, अमिधा शब्द शक्ति हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अमिधा शब्द शक्ति हो जाएगा। अमिधा शब्द शक्ति की एक और पहचान है, जब यहाँ पर यमक अलंकार की बात होती है तो भी किसमें जाता है, अमिधा में जाता है। किसमें जाता है, अमिधा में, ठीक है। हाँ, ये बेटा सभी बच्चों के लिए क्लास है। अगला अगला दिया हुआ है यहाँ पर, जिस रचना में वाचक विशेष और वाच्य विशेष अपने यहाँ पर अमिथेय अर्थ को गौण बनाकर काव्यार्थ या व्यंग्यार्थ व्यक्त करते हैं, वह ध्वनि क्या कहलाती है। तो ध्वनि के संबंध में यह वाक्य किसका है, तो यहाँ पर यह वाक्य आपको बताना है कि भैया ये किसका वाक्य है, जल्दी से जल्दी बताइएगा जी। तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि जिस रचना में वाचक विशेष और वाच्य विशेष अपने यहाँ पर अमिधेय मतलब मुख्य अर्थ को छोड़कर एक व्यंजना शब्द शक्ति के बारे में बात हो रही है कि काव्यार्थ व्यक्त करते हैं, तो वह ध्वनि कौन सी ध्वनि कहलाती है, तो वह ध्वनि कहलाती है। ध्वनि के संबंध में यह कथन किसका है, तो याद रख लेना ऐसा आनंद वर्धन ने कहा था। किसने कहा था बेटा, तो यहाँ पर आनंद वर्धन ने कहा था। बिल्कुल यहाँ पर याद रखना, जी, यहाँ पर जो आनंद वर्धन है, इन्हें ध्वनि ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तक भी कहा जाता है। तो जो ध्वनि संप्रदाय है, ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक किसे कहा जाता है? ध्वनि संप्रदाय के जो प्रवर्तक हैं वो किसे कहा जाता है? तो सूंघ के आंसर लगा देना भैया, किसे कहा जाता है? आनंद वर्धन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? आनंद वर्धन को कहा जाता है। क्लियर है बात यहाँ पर? हाँ, इन्होंने यहाँ पर ध्वन्यालोक नामक ग्रंथ की रचना भी की थी, ठीक है जी। चलो, यहाँ पर ध्वन्यालोक, ध्वन्यालोक की भी रचना की, और इन्होंने कहा था कि यहाँ पर ध्वनि को काव्य की आत्मा किसने कहा था? तो ध्वनि को काव्य की आत्मा भी किसने कहा था बेटा? तो यहाँ पर यह क्वेश्चन कई बार आ चुका है। जैसे आपने सुना होगा रस को काव्य की आत्मा किसी ने कहा, किसी ने वो छंद ने कहा, या किसी ने यहाँ पे छंद को कहा, किसी ने अलंकार को कहा। Mind4 ACADEMY फैकल्टी बहुत अच्छे पढ़ाते हैं, मैं बार बार आपके द्वारा पढ़ाई गई सभी सब्जेक्ट मैराथन देख रहा हूँ। सर आखिरी समय में आपके ऊपर कोई दिक्कत नहीं बेटा, आप लोगों को जितना पढ़ा दिया अगर उतना भी पढ़ लिया तो आपका उद्धार हो जाना है। मैं बोल रहा हूँ कि इतना पढ़ा दिया आपको, इतने एमसीक्यू लगवा दिए कि इससे बाहर कुछ भी नहीं जाना है। अब यहाँ पे देखना तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? आनंद वर्धन हो जाएगा। अगला, अगला दिया हुआ है यहाँ पे कि शब्द की जिस शक्ति के कारण किसी शब्द का साधारण तथा प्रचलित या मुख्य अर्थ समझा जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो जहां पर साधारण या मुख्य अर्थ समझा जाता है उसे क्या कहा जाता है? चलो बहुत बढ़िया। देखो सीधा सीधा आपको यहाँ पर आंसर देना है। सर आपकी क्लासें देख ली, अब लगने लग गया है कि पास होने से अब कोई नहीं रोक सकता। सर अगर इंग्लिश और मैथ्स के क्वेश्चन एग्जाम में अटेम्प्ट नहीं किए तो कोई कोई दिक्कत नहीं है रे कबूतरों, आओ तनाव मत लो। देखो इधर यहाँ पर आप लोगों को सूंघ के आंसर कैसे लगाना है? यहाँ बात किसकी, मुख्य अर्थ को समझा जाता है। जहां मुख्य अर्थ को समझे लगा दो भैया अमिदा। जहां लक्षण की बात हो, लोकोक्ति की बात हो, मुहावरों की बात हो, उपमा की बात हो, तुलना की बात हो तो लगा दो लक्षणा। और जहां एक से अनेक अर्थ की बात हो, अनेकार्थी की बात हो, उसे लगा दो व्यंजना। अगला, जहां ना वाच्यार्थ काम करे और ना लक्षणार्थ, अर्थात जहां शब्द का ना तो लोक प्रसिद्ध अर्थ काम करे और ना ही तत्व संबंधी विशेष, वहां पर कौन सी शब्द शक्ति होती है? जहां ना तो वाच्यार्थ काम करे ना लक्ष्यार्थ काम करे तो वहां पर कौन सी शब्द शक्ति होती है? ये बताओ। यहाँ पर वाच्यार्थ, वाच्यार्थ या इसको ही बोलते हैं भैया अमिधार्थ, या इसको ही आप लोग बोलते हो भैया अमिधा, या इसको ही बोलते हो आप सरल। तो यहाँ पर ये अमिधा हो गई। लक्षणार्थ का मतलब यहाँ पर लक्षणा हो गई। जब ये दोनों काम नहीं करेगी तो तीसरी शक्ति तो काम करेगी, तो तीसरी काम करेगी तो उसे क्या कहा जाएगा भैया? व्यंजना कहा जाएगा। जहां दोनों काम नहीं करे वहां व्यंजना काम करती है। क्लियर है बात? हाँ।
चलो, अब तुम लोगों को समझ में आने लगा। <clears throat> कविता तो कवि की आत्मा का आलोक है, उसके हृदय का रस है, जो बाहर की वस्तु का अवलंब लेकर फूट पड़ता है। तो यहाँ पर याद रखना कि किस व्यक्ति ने ऐसा कहा है कि कविता तो कवि की आत्मा का आलोक है। मतलब कविता तो कवि की आत्मा है, उसके हृदय का रस है, जो बाहर की वस्तु का अवलंब लेकर फूट पड़ती है। ये कथन किस व्यक्ति का है? तो यहाँ पर इस कथन के बारे में बताइएगा। सबसे पहले आंसर कौन देगा? देख लेते हैं भैया। सबसे पहले आंसर देने वाले व्यक्ति को बिल्कुल यहाँ पर हाँ चिन्हित किया जाएगा। बहुत बढ़िया। देखो, जहाँ प्रेम, श्रेयमयी या ज्ञान मार्ग की बात होती है, वो जयशंकर प्रसाद है। लेकिन यहाँ पर कविता कवि की आत्मा का आलोक है, ये किसने कहा था? रामधारी सिंह दिनकर ने कहा था। किसने कहा था बेटा? रामधारी सिंह दिनकर ने कहा था। सभी का आंसर सही है, बहुत बढ़िया। अगला, गुण का संबंध किससे होता है? तो भैया, गुण का संबंध रीति से होता है। कितनी बार बता चुके हैं, गुण का संबंध सीधा किससे होता है? रीति से होता है। अगला, ऊषा सुनहरे तीर बरसाती जय लक्ष्मी सी उदित हुई, उधर पराजित काल रात्रि भी जल में अंतर्निहित हुई। तो जय लक्ष्मी सी उदित हुई मतलब यहाँ पे अलंकार कौन सा बेटा? उपमा अलंकार है। और जहाँ पर उपमा अलंकार होता है वहाँ पर आंसर क्या होना चाहिए? लक्षणा। सूंघ के लगाओ आंसर भैया जल्दी जल्दी। हाँ, ऐसे क्वेश्चनों में यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है। जब भी यहाँ पे सीधा दिख जाए कि भैया कौन सा अलंकार है, तो अलंकार से आप लोग यहाँ पर सीधा सीधा बता सकते हो। जब भी आपको ऐसा बिंदु आ जाए कि भैया अलंकार, यदि अलंकार उपमा आएगा तो लक्षणा हो जाएगा, यदि यहाँ पर मान लो यमक आ गया तो आपका कौन सा हो जाएगा भैया? अमिधा हो जाएगा। यदि श्लेष आ गया तो व्यंजना हो जाएगा। इतना यहाँ पे दिमाग में सेट करके चलो आप लोग, ठीक है। चलो सर, नेट की क्लास शुरू हो गई क्या? नहीं बेटा, नेट की क्लास शुरू करेंगे बहुत जल्द। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका? लक्षणा हो जाएगा। अगला, जब अर्थ का ग्रहण अमिधा से ना हो किंतु उससे संबंध हो, तो अर्थ ग्रहण कराने वाली शक्ति को क्या कहा? मतलब अमिधा से उसका संबंध हो लेकिन यहाँ पर ग्रहण अर्थ ना हो, अमिधा से संबंध जरूर रखता है, तो उसे क्या कहा जाता है? व्यंजना, ध्वनि, लक्षणा या यहाँ पर अमिधा मूल कहा जाता है। तो जल्दी से जल्दी आंसर बताइएगा क्या होगा। जब यहाँ पे अर्थ ग्रहण करने अमिधा से ना हो तो संबंध उसका अमिधा से ना हो तो उसे क्या कहा जाता है? देखो, जब अमिधा से नहीं होगा तो किससे होगा भैया? लक्षणा से। जब वो एक और लाइन इसमें जोड़ देता कि लक्षणा से भी ना हो अमिधा से भी ना हो तो किससे हो जाता? व्यंजना से हो जाता। तो यहाँ पर आंसर सीधा सीधा लगा दो भैया, लक्षणा से होगा, क्योंकि अमिधा से संबंध रखता है। जैसे आपने यहाँ पर बोला मोहन सुनता नहीं है, जैसे मान लो मैंने यहाँ पर बोला कि भैया मोहन सुनता नहीं है, और एक यहाँ पर बोला कि मोहन के कान नहीं है, मोहन के कान नहीं है, दोनों में अंतर है। मोहन के कान नहीं है, ये मुहावरेदार भाषा है, मतलब इसका संबंध निकाला कहां से, अमिधा से निकाला है। तो जो सीधी सीधी भाषा है, मोहन सुनता नहीं है, ये तो हो गया अमिधा शब्द शक्ति। लेकिन जब यहाँ पे इसको मुहावरे में बदल दिया तो वो कौन सा हो गया भैया, लक्षणा हो गया। तो आपको याद रखना है, जब यहाँ पे मुख्य अर्थ का बोध ना कराकर उसको सहायता से दूसरे अर्थ का बोध कराया जाता है, उसे लक्षणा कहा जाता है। हाँ। <laughs> चलो, तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा बेटा, लक्षणा। अगला, अगला दिया हुआ इनमें से कौन शब्द शक्ति का भेद नहीं है? तो यहाँ पे व्यंजना होता है, अमिधा होता है, लक्षणा, करुणा नहीं होता। करुणा शब्द शक्ति कभी सुनी है आप लोगों ने? बोला हाँ सर हमने करुणा सुनी, करुणा होती नहीं। हो, जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है वो बेटा मैराथन देख के चले जाओ, काम हो जाएगा, ठीक है। हाँ आज बारिश हो रही थी, हम भी लेट हो गए। अगला, अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक कौन है? मोस्ट इंपोर्टेंट है भैया, अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक किसे कहा जाता है? जल्दी से जल्दी आंसर दीजिएगा। आओ चलो देखो, प्लेटो यहां पर बेटा किसके हैं? तो प्रत्ययवाद के हैं। क्रोचे किसके हैं? तो भैया अभिव्यंजनावाद के हैं, अभिव्यंजनावाद के हैं, ठीक है। कार्ल मार्क्स यहाँ पे मार्क्सवाद के हैं, किसके हैं? मार्क्सवाद के हैं। तो याद रखना, आपसे अरस्तु की बात करें तो यहाँ पे अरस्तु किसके हैं? अनुकृति एवं यहाँ पर विरेचन। तो ये किसके हैं? अनुकृति एवं यहाँ पर विरेचन। तो आपसे पूछा जाएगा प्लेटो यहाँ पर किसके हैं? प्रत्ययवाद के हैं। क्रोचे किसके हैं? अभिव्यंजनावाद के। मार्क्स, कार्ल मार्क्स तो मार्क्सवाद के हैं। अगला, शब्द की शक्तियां कितने प्रकार की होती हैं? तो यहाँ पर शब्द की शक्तियां कितने प्रकार की होती हैं? अब ऐसे क्वेश्चनों के आंसर भैया मुझे नहीं देना है, आप लोग देते रहो इसके आंसर, ठीक है। चलो जल्दी जल्दी बता दो भैया, शब्द की शक्तियां कितने प्रकार की होती हैं? हो, अभी तो पता था अमिधा लक्षण व्यंजना कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की होती हैं। अगला, सौंदर्यम अलंकार। तो यहाँ पे सौंदर्यम अलंकार, सौंदर्यम अलंकार किस आचार्य का कथन है? तो सौंदर्य ही अलंकार है, ये किस आचार्य का कथन है भैया? जल्दी से जल्दी बताइएगा। हाँ बहुत बढ़िया, सौंदर्य ही अलंकार है, ये कथन किसका है? तो ऐसा आचार्य वामन कहते हैं कि सौंदर्य ही क्या है? अलंकार है। क्या है? अलंकार है। क्लियर है? अगला, कंकन किंकन नुपुर धुन सुन सुने। तो यहाँ पर कंकन किंकन नुपुर मतलब पेंजनिया, तो मधुर मधुर यहाँ पे पेंजनियों की ध्वनि सुन, कहत लकन सन राम हृदय गुण, मानहु मदन दुंदुगी दीनी, मनसा विश्व विजय कहाँ कीनी। तो यहाँ पर आपको ये बताना है कि इसमें यहाँ पर कौन सा गुण है। तो यहाँ पर मैंने गुण भी डाल दिए हैं, तो याद रखना इसमें कौन सा ओज प्रसाद माधुर्य गुण।
चलो बहुत बढ़िया। देखो, जहाँ पर श्रृंगार की बात हो, करुण की बात हो या शांत रस की बात हो, वहाँ पर कौन सा होता है भैया? माधुर्य होता है। ठीक है? तो यहाँ पर आप लोग सीधा सीधा याद रखना, ओज का मतलब जहाँ वीर रस हो, प्रसाद का मतलब इसमें सभी रस आ जाते हैं, और माधुर्य का मतलब मन में यहाँ पर क्या हो भैया? प्रेम की बातें हो। किंकन किंकन नुपुर धुन सुन सुन तो कंकन किंकन नुपुर धुन सुन सुन तो मतलब जो पैंजनिया है, उनकी यहाँ पर जो ध्वनि सुन सुन कर कहत लगन सन राम हृदय गुने, मानव मदन दुंदुगी दीनी, मनसा विश्व विजय कहाँ कीनी। तो यहाँ पर इसमें जो रस है वो कौन सा बेटा? श्रृंगार है। संयोग श्रृंगार रस की बात हो रही है तो आंसर क्या हो जाएगा? माधुर्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? माधुर्य हो जाएगा। क्लियर है बात? अगला, ऐसे उल्लुओं को तो बृहस्पति भी नहीं समझ सकते, यहाँ कौन सी शब्द शक्ति काम कर रही है? चलो देखो यहाँ पर बात हो रही है ऐसे उल्लुओं को, जल्दी से जल्दी बताइएगा। हाँ अब देखो यहाँ पर याद रखें, ऐसे उल्लुओं को मतलब मुहावरेदार भाषा है, तो ऐसे उल्लुओं को बृहस्पति भी नहीं समझ सकता। मतलब इतने बेवकूफ लोग हैं, बेवकूफ से बात हो गई यहाँ पर, ना समझ से बात हो गई, तो बहुत सारे यहाँ पर क्या हो रहा है भैया, इसमें यहाँ पर उल्लुओं की बात हो रही है, तो ऐसे उल्लुओं को भैया कोई नहीं समझता। मुहावरेदार भाषा की जब बात होती है तो उसे क्या कहा जाता है, उसे यहाँ पर लक्षणा कहा जाता है बेटा। क्या कहा जाता है? लक्षणा कहा जाता है। क्लियर है? हाँ चलो भैया समझ में आ गया। अरे कबूतरों ये रहा, लो भैया, चिक्कर ही दिग्गज डोल मही, गिरलोल सागर खर भरे, मन हरस सब गंधर्व सुर मुनि नाग किन्नर दुख टरे, कट कट ही मरकट विकट भरी, बहुकोट कोट इन धावही, जय राम प्रबल प्रताप, कौशल नाथ गुण गन गावही। तो यहाँ पर रस कौन सा है बस बता दो, आंसर आपकी मुट्ठी में है बेटा। आपको यदि रस पता है तो फिर यहाँ पर आंसर कहीं नहीं जाएगा, वो आपके पास ही रहेगा बेटा। हाउ चलो बहुत बढ़िया। नहीं अच्छा प्रश्न है बेटा, एक नंबर प्रश्न है ये। हाँ जहाँ उमंग आ जाए, बिल्कुल भैया। देखो पहली बात तो संयुक्ता अक्षर की जहाँ बात होती है, जहाँ उमंग की बात होती है, फिर जहाँ पर वीरता की बात होती है, उत्साह की बात होती है, वो कौन सा होता है भैया? ओज होता है। कौन सा होता है? ओज होता है। ठीक है, चलो अगला, लक्षणा को कहा जाता है, शब्द शक्ति कहा जाता है। अगला, निम्न में से यहाँ पर कौन सा काव्य गुण है? नील प्रधान बीज सुकुमार खिल रहा मृदुल अधखुला अंग। तो यहाँ पर आपको ये बताना है, खिला हो जियो बिजली का फूल, मेघवन बीच गुलाबी रंग। तो यहाँ पर बात हो नील प्रधान बीच सुकुमार खुर्दा मृदुल अधखुला अंग मतलब यहाँ पर श्रृंगार की बात हो रही है, संयोग श्रृंगार की बात हो रही है। और जहाँ पर संयोग श्रृंगार की बात होती है उसमें कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर सीधा सीधा याद रखना, जब संयोग श्रृंगार की बात होती है तो उसमें एक ही होगा जिसका नाम क्या है भैया? तो लगाओ आंसर सूंघ के लगाओ भैया। हाँ इसमें आंसर केवल आप लोग सूंघ के लगा सकते हो। हाँ वर्ग एक का बिल्कुल भैया ले सकते हो। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? माधुर्य हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? माधुर्य। अगला, ध्वनि सिद्धांत का यहाँ पर मूल आधार कौन सी शब्द शक्ति को माना जाता है? तो ध्वनि सिद्धांत का यहाँ पर मूल आधार कौन सी शब्द शक्ति को माना जाता है? चलो भैया बताइएगा जल्दी से जल्दी। चलो देखना रस की बेटा वीडियो देख लेना। ध्वनि सिद्धांत का मूल आधार किसको माना? तो ध्वनि सिद्धांत, ध्वनि जो आनंद वर्धन ने दिया था वो यहाँ पर मूल किसको मानते हैं? व्यंजना को मानते हैं। ध्वनि सिद्धांत का मूल आधार क्या है? व्यंजना शब्द शक्ति है। यहाँ पर दिया हुआ है कि लक्षण शब्द शक्ति से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है। तो आपके यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा लेवल का है बेटा, अच्छे से बताना। किसी शब्द का मुख्यार्थ बाधित हो उसका अन्यार्थ ग्रहण किया जाए, रूढ़ी अथवा प्रयोजन विशेष से शब्द का अन्यार्थ लक्षण हो, इस अन्यार्थ का मुख्यार्थ संबंध हो, या रीतिकालीन आचार्य देव लक्षणा शब्द शक्ति को युक्त काव्य को उत्तम काव्य मानते हैं। कौन सा यहाँ पर भैया सही नहीं है? हाँ बहुत बढ़िया, अच्छा प्रश्न है बेटा ये जी। क्वेश्चन नंबर चालीस, देखो यहाँ पर आपको पता है रूढ़ी अथवा प्रयोजन विशेष संबंध लक्षण, तो लक्षण की बात हो रही तो ये तो लक्षणा होगा ही। अन्यार्थ का मुख्यार्थ संबंध होता है। रीतिकालीन आचार्य देव ये कहते हैं कि यहाँ पर जो देव कवि हैं वो ये कहते हैं कि यहाँ पर जो लक्षणा है तो लक्षण शब्द शक्ति से युक्त काव्य को क्या माना? उत्तम काव्य। लेकिन किसी शब्द का मुख्यार्थ बाधित होने पर उसका अन्यार्थ नहीं, अन्यार्थ नहीं होता भैया। तो यहाँ पर याद रखना उसको अमितार्थ या मुख्यार्थ संबंध बताया जाता है, क्योंकि अन्यार्थ हो जाएगा तो वो तो व्यंजना बन जाएगा, तो आंसर ए हो जाएगा। अमिता शब्द शक्ति में संकेत ग्रह का साधन नहीं है, तो संकेत ग्रह का साधन कौन सा नहीं है? चलो बहुत बढ़िया।
देखो, यहाँ पर अमिधा व्याकरण होता है, व्यवहार होता है, विवृति होती है, लेकिन उपमेय नहीं होता, क्योंकि ये लक्षणा में होता है बेटा। किसमें होता है? लक्षणा में होता है। अगला, सारंग ले सारंग चली, सारंग पूछियो आए तो यहाँ पर याद रखना जब आपका यमक अलंकार होता है तो यमक अलंकार की एक ही कंडीशन मैंने बताई थी, वो किसमें जाता है? केवल अमिधा में जाता है। कोई भी यमक अलंकार आ जाए, सीधा सीधा सूम के लगा देना भैया, कौन सा होगा? अमिधार्थ होगा, ठीक है? हाँ तो यहाँ पर ये कुछ क्वेश्चन थे जो मेरे को मिले थे आपके, मोस्ट इंपोर्टेंट जो क्वेश्चन थे बेटा, यहाँ पर आपके ये मान लो कि बेहतर से बेहतर जो क्वेश्चन थे वो मैंने आपको करा दिए हैं। तो आप लोग यहाँ पर याद रखना इन क्वेश्चनों को, कभी भी आपसे पूछे जा सकते हैं, तो आप लोग यहाँ पर व्यवस्थित क्रम में इसको याद कर सकते हो, ठीक है। हाँ बहुत बढ़िया। और यहाँ पे जितने बच्चों का भी पेपर है भैया, मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर बता दें आप लोग कि आपका कब कब पेपर है, कैसे पेपर है। हाँ आज सभी का यहाँ पे जो भी बच्चों का बिल्कुल मैसेज आ चुका है उनको जरूर इन्फॉर्म कर दूंगा मैं। तो इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर लें, प्रदीप सर डैश हिंदी। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें ताकि इसकी PDF आपको मिल जाएगी। और यहाँ पर याद रखना आपको बिल्कुल यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि यहाँ पर आपको डेली क्लासें मिलती रहेंगी। अब यहाँ पर आपकी दो क्लासें और रह गई हैं, एक बेटा पत्र लेखन की क्लास रह गई है आपकी, और एक यहाँ पर आपकी जो क्लास आएगी वो यहाँ पर जो क्लास आएगी वो निबंध की आएगी, और यहाँ पे आत्मकथा वगैरह की जो क्लास रह गई है निबंध की, तो उसकी क्लास आने वाली है। बाकी यहाँ पर सात तारीख से पहले एक क्लास अपन और ले लेंगे बाल विकास की, तो उसमें जो टॉपिक रह गए थे मैं ध्यान नहीं दे पाया था, दो टॉपिक और मैं करा दूंगा आपको, ठीक है। आओ चलो बहुत बढ़िया। तो बेटा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और इंस्टाग्राम चैनल को भी फॉलो कर लो, प्रदीप सर डैश हिंदी। इसके बाद यहाँ पर आप यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करते रहिएगा ताकि यहाँ पर सारी चीजों की आपको जानकारी मिल जाए। हाँ और याद रखना यहाँ पर देखो जितने क्वेश्चन मेरे को मिले थे बेटा मैंने आपको करा दिए हैं, मैं आपको बता दूं। इसके अलावा जो क्वेश्चन थे भैया, हाँ आते हैं लेकिन आपके लेवल के नहीं है, फिर वो नेट जेआरएफ का लेवल हो जाता है, ठीक है, वो वर्ग दो के लेवल के नहीं थे बेटा, ठीक है। हाँ रचनाएं भी करवा देंगे, ठीक है, एक, एक क्लास रचनाओं की ले लेंगे अपन। <laughs> हाँ मेंस का बहुत जल्दी बैच लॉन्च होगा बेटा, हिंदी का वर्ग एक का मेंस लॉन्च हो चुका है, वर्ग दो का मेंस बहुत जल्दी लॉन्च होगा क्योंकि उसके लिए दो महीने का समय मिलेगा आपको केवल पेपर देने के लिए। तो बेटा आज के लिए इतना ही, बाकी यहाँ पर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक बिल्कुल शेयर कीजिएगा, लाइक भी करते जाइएगा जाते जाते। बाकी यहाँ पर कल हम क्लास लेके आते हैं एक नए टॉपिक की जो बचे हुए हैं उनको दो दिन में खत्म करते हैं, उसके बाद छह तारीख को हमारी एक क्लास हो जाएगी जिसमें बाल विकास या जो भी पेडागोजी है उसकी क्लास एक कंप्लीट ले लेंगे, ठीक है। हाँ निबंध लेखन की करा दो बेटा, करा दो, मुझे याद है सब, निबंध की उस दिन कराऊंगा जब आपको समझ में आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, बाकी यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर लीजिएगा, इसके बाद यहाँ पर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, बोलिए भारत माता की जय।